git checkout command पर spoken tutorial में आपका स्वागत है इस tutorial में हम सीखेंगे कि git repository पर vivid files कैसे जूरते हैं git repository से file कैसे मिटाते हैं मिटाई गई file को दोबारा कैसे प्राप्त करते हैं एक file में किये गए बदलावों को कैसे हटाते हैं और पिछले division पर कैसे वापस जाते हैं इस tutorial के लिए मैं उप्योग कर रही हूँ Ubuntu Linux 14.04 git 2.3.2 और gedit text editor आप अपनी पसंद का कोई भी editor प्रियोग कर सकते हैं इस tutorial के अनुसरण के लिए आपको terminal पर run होने वाली Linux कमांड की जानकारी होनी चाहिए यदि नहीं तो संबंदित Linux tutorials के लिए कर पर हमारी website पर जाएं अब देखते हैं कि get repository में vivid files कैसे जोडते हैं Terminal खोलने के लिए Ctrl, Alt, T दबाएं हम अपने get repository my web page में जाएंगे जो हमने पहले बनाई थी टाइप करें cd space my web page और enter दबाएं प्रदर्शन के लिए मैं html file का उपयोग जारी रखूंगी आप अपनी पसंद का कोई भी file type उपयोग कर सकते हैं अभी हम दो html files बनाएंगे अतह टाइप करें gedit space mystory.html space mynovel.html space m% prompt को खाली रखने के लिए हम m% उपयोग करते हैं एंटर दबाएं मैं इस file में अपने writer document से कुछ code copy और paste करूंगी जो मैंने पहले ही save किया था अब इस file को save करते हैं टर्मिनल में सबसे पहले git space status टाइप करके और एंटर दबा के git status चेक करें यह दो untracked files दिखाता है अब हम tracking के लिए untracked files को जोडेंगे टाइप करें git space add space dot और एंटर दबाएं git add dot command staging area में सारी untracked files को जोडेंगी अताव वो दो files my story dot html और my novel dot html staging area में जोडी जाती हैं एक बार फिर name न टाइप करके git status चेक करते हैं git space status और एंटर दबाएं हम देख सकते हैं कि git repository के staging area में हमारी दोनो files जोडी गई हैं अब अपनी files my story dot html और my novel dot html पर वापस जाते हैं अब हम code की कुछ अधिक लाइने इन दोनो files में जोडेंगे पहले की तरह मैं अपने writer document से copy paste करूंगी एक बार फिर files को save करें और बंद करें आब name न टाइप करके git का status चेक करें git space status और एंटर दबाएं यह changes not staged for commit or modified my novel dot html और my story dot html दिखाता है इसका मतलब है कि बदलाब जो हमने किये वो staging area में नहीं जोडे गए अब इस point पर अपने काम को commit करते हैं अतहर टाइप करें git space commit space hyphen a space hyphen m space double course में added two files और enter दबाएं ध्यान देख जैसे कि हमने पिछले tutorial में देखा हमने commit करने से पहले staging area में संशोदेद files नहीं जोडे थी और committing message के लिए editor भी नहीं खुला था यह इसलिए है क्योंकि यहां हमने hyphen a और hyphen m flags उपयोग किये हैं यह flags किसलिए हैं अपनी स्लाइड्स पर वापस जाते हैं hyphen a flags staging area में सारी संशोदेद files को जोड़ने में उपयोग होता है जब हम hyphen a flag उपयोग करते हैं तो हम staging area में रुपांत्रत files को जोड़ने के लिए अलग से git add कमांड की जरूरत नहीं होती है hyphen m flag कमांड लाइन में ही commit message देने के लिए उपयोग होता है हम flags hyphen a और hyphen m को hyphen am की तरह उपयोग कर सकते हैं करमिनल पर वापस जाएं git space log टाइप करके और enter दबा कर git log चेक करें आप commits के सूची देख सकते हैं ध्यान दें कि पहले नवींतम commits सूची बद होते हैं जिसका मतलब है कि commits काला नुक्रम में क्रम में सूची बद होते हैं यदि आपने git repository में एक गलत फाइल जोड दी है तो यह आसाने से हटाई जा सकती है मानें उधारन के लिए मैं mypage.html फाइल हटाना चाहती हूँ टाइप करें git rm----cached mypage.html और enter दबाएं यह कमांड staging area में mypage.html फाइल को हटा देगी अब हम git space status टाइप करके और enter दबाकर git status को चेक करेंगे यह कहता है कि फाइल mypage.html अंट्रैक्ड है अब हम नेमने टाइप करके फाइल सिस्टम से वो फाइल मिटा सकते हैं rm-mypage.html और enter दबाएं यह कमांड my webpage folder से उस फाइल को पूरी तरह से हटा देगी अब हम चाचेंगे कि git repository से वो फाइल हटाई गई है या नहीं अथा टाइप करें git space status और enter दबाएं यह message deleted mypage.html दिखाता है अब ls टाइप करके और enter दबाकर फाइल्स की सूची देखते हैं यह हम mypage.html फाइल नहीं देख सकते क्योंकि यह मिटाई गई है इस point पर अपने code को freeze करते हैं commit करने के लिए टाइप करें git space commit space hyphen am space double quotes में deleted mypage.html और enter दबाएं अब निमने टाइप करके git log देखते हैं git space log और enter दबाएं exit करने के लिए अपने keyboard पर cue की दबाएं यहां हम commit message पढ़कर नवीन तम commit गयात कर सकते हैं अब मानिये हमने गलती से mypage.html डिलीट कर दिया है और हम इसे दुबारा प्राप्ट करना चाहते हैं इसके लिए हम क्या कर सकते हैं? हम पिछले commit से मिटाई हुई file को दुबारा प्राप्ट कर सकते हैं अब दूसरे commit से अपने file को दुबारा प्राप्ट करते हैं जो commit message added to files रखता है दूसरे commit hash की पहली 5 digits को चुनें और उन्हें copy करने के लिए Ctrl-Shift-C keys दबाएं पहली 5 digits काफी हैं अगर आप चाहते हैं तो आप 5 से ज्यादा digits भी copy कर सकते हैं टाइप करें git checkout space और commit hash को paste करने के लिए Ctrl-Shift-V keys दबाएं आप फाइल का नाम mypage.html टाइप करें और enter दबाएं अब git status चेक करते हैं टाइप करें git space status और enter दबाएं आप mypage.html देख सकते हैं इस point पर अपना काम commit करते हैं द्यान दें कि जब भी हम कोई file जोडते या delete करते हैं टाइप करें git space commit space hyphen am space restored mypage.html और enter दबाएं आप फाइल को सूचे बद्द करते हैं टाइप करें ls और enter दबाएं हम देख सकते हैं कि हमारी file mypage.html दोबारह प्राप्त हो गई है आगे हम देखेंगे कि file में किये गए बदलावो को कैसे हटाते हैं फाइल्स खोलें टाइप करें gedit space mypage.html space mystory.html space am% और enter दबाएं हम mypage.html और mystory.html में कुछ रूपांतरा करेंगे अब दूनों files में कुछ लाइने जोडते और मिटाते हैं फिर files को save करें और बंद करें कुछ इस्थतियों में हम इन बदलावों के साथ आगे नहीं जाना चाहते जिसका मतलब है हम अपने काम की पिछली stage पर जाना चाहते हैं अब सीखते हैं कि यह कैसे करते हैं पहले हम git status चेक करेंगे टाइप करें git status और एंटर दबाएं यह बताता है कि कुछ files रूपांत्रेट की गई हैं अब टाइप करें git checkout space dot और एंटर दबाएं यह command हमारे काम के नवीन तब मतलावों को मिटाएगी अब git status चेक करते हैं टाइप करें git space status और एंटर दबाएं यह बताता है nothing to commit आप files को यह देखने के लिए चेक करते हैं कि बदलाव अभी भी वहां है या नहीं टाइप करें gedit space mypage.html space mystory.html space m% और एंटर दबाएं हम देख सकते हैं कि हमारे संशोधन हटा दिये गए हैं files को बंद करें अब git log चेक करते हैं टाइप करें git space log और एंटर दबाएं यह commits की सूची दिखाता है अधिक देखने के लिए down arrow की दबाएं exit करने के लिए अपने keyword पर q की दबाएं यदि आप एक line में commits सूची देखना चाते हैं तो टाइप करें git space log space hyphen hyphen one line और एंटर दबाएं यहां आप एक line में उनके commit hash और commit messages के साथ commits की सूची देख सकते हैं हम अपने काम के पिछले division में कैसे जा सकते हैं इस समय हमारी repository में चार commits हैं जिसका मतलब है कि हमारे काम के चार revision हैं मानिए हम initial commits stage में वापस जाना चाहते हैं अतहर टाइप करें git space checkout space फिर initial commit के commit hash को copy और paste करें और एंटर दबाएं अब files को सुची बद करें टाइप करें ls और एंटर दबाएं यहां हम केवल एक ही file mypage.html देख सकते हैं क्योंकि हमारे पास केवल यही file थी आप git log चेक करते हैं टाइप करें git space log और एंटर दबाएं हम केवल पहला commit देख सकते हैं जो की initial commit है वर्तमान संशोधन पर जाने के लिए टाइप करें git space checkout space master और एंटर दबाएं हम भविशे के टुटोरियल्स में term master के बारे में सीखेंगे एक बार फिर निम्न टाइप करके git log चेक करते हैं git space log space hyphen hyphen one line और एंटर दबाएं अब आप सभी चारो commits देख सकते हैं अतह अब हम नवींतम stage में हैं इस तरीके से हम अपने काम की किसी भी stage में वापस जा सकते हैं पुराने revision पर जाने के लिए एक अन्ने तरीका है टाइप करें git space reset space hyphen hyphen hard फिर initial commit के commit hash को copy और पेस्ट करें और एंटर दबाएं अब git log check करते हैं टाइप करें git space log और एंटर दबाएं यह दिखाता है कि अभी हम initial commit stage में हैं अब नवींतम revision पर वापस जाने की कोशिश करते हैं पहले की तरह टाइप करें git space checkout space master और एंटर दबाएं हम नवींतम revision पर वापस जाने में सक्षम नहीं हैं इसके बजाए हमें एक message मिलता है already on master इसका मतलब है यह हमारा नवींतम revision है अत्वा धिहान दें एक बार जब हम command git reset hyphen hyphen hard उपयोग करते हैं तो हम नवींतम stage पर वापस नहीं जा सकते अत्वा हमें इस command के साथ बहुत साबधानी रखनी चाहिए इसके साथ हम इस tutorial गैंद में आ गए हैं इसे सारा इशित करते हैं इस tutorial में हमने सीखा, git repository में vivid files कैसे जोडते हैं, git repository से files कैसे मिटाते हैं, मिटाई हुई files को कैसे वापस लाते हैं, file में किये हुए बदलावों को कैसे हटाते हैं और पिछले division पर कैसे वापस जाते हैं एक नियतकारे में अपनी git repository पर जाएं जो अपने पिछले tutorial में नियतकारे में बनाई, अपने text file में कुछ संशोधन करें, बदलावों को commit करें अपने पुराने revision पर फिर से जाने की कोशिश करें, अपने text file में दुबारा कुछ संशोधन करें और बदलावों को हटाने की कोशिश करें नियमने link पर upload video spoken tutorial project को साराइशित करता है, रपय से डाउनलोड करें और देखें spoken tutorial project team कारे शालाएं चलाती है और online test बास करने वालों को प्रमाण पत्र देती है, अधिक जानकारी के लिए क्रपय हमें लिखें spoken tutorial project भारत सरकार के, MHDK, NME ICT द्वारा निदिबद है, इस मिशन पर अधिक जानकारी नेमने link पर उपलब्द है IIT Bombay से मैं शुती आ रहे, आपसे विज़ा लेती हूँ, हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद कर चाहाँ इस विए इस देती है